नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरी चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। सामने बैठे रहो, दिल को करार आएगा। जितना देखेंगे तुम्हें उतना ही प्यार आएगा। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। जिंदगी में डर की लहरों से भाग कर नौका पार नहीं होती। अपने सपनों को पाने के लिए लड़ने वालों की कभी हार नहीं होती। किसी भी कार्य में एक्सपर्ट बनने के लिए एक ही तरीका है कि हर दिन प्रैक्टिस करते रहो। हमेशा याद रखना, अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। कड़ी मेहनत करो, माफ करना सीखो और फिर देखो कैसे आश्चर्यजनक चीजें होंगी आपके साथ। खुशी से काम करोगे तो खुशी और सफलता दोनों मिलेगी। इतिहास को स्कूल के टॉपर्स नहीं बल्कि जिद्दी लोग रचते हैं। विनर वो होता है जो बार-बार हारने के बाद एक और बार प्रयास करता है। चलता रहूंगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगा, या तो मंजिल मिल जाएगी या फिर एक अच्छा मुसाफिर बन जाऊंगा। जो सच में कुछ पाना चाहता है वो उसे पाने के लिए आखिरी दम तक लड़ता रहता है। जिसने रातों से है जंग जीती, सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। मैं अलग पहचान बनाने में विश्वास रखता हूँ, तकलीफों में भी मुस्कुराने की आदत रखता हूँ, इसीलिए मैं हमेशा खुश रहता हूँ। जब ठोकरें खाकर भी ना गिरो तो समझ लेना कि दवाओं ने थाम रखा है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली जो रंग है, लकी कलर, वो आज के लिए आपके लिए स्काई ब्लू बन रहा है और जो लकी नंबर है वो नंबर आठ रहेगा आज के दिन। आज मेहनत और आत्मविश्वास के बलबूते पर काम को पूरा कर पाना आज आपके लिए संभव हो सकता है। परिवार की तकलीफों से दूर होने की कोशिश जारी रहेगी। जो बातें आप खुद होकर सुलझा नहीं सकते, ऐसी बातों से दूर रहना आपके लिए ठीक होगा। आज आपको जो है फालतू की चीज़ें अपने आप पर नहीं थोपनी है, फिजूल की टेंशन भी नहीं लेनी है, वरना इससे जो है आपकी सेहत पर, आपके बिजनेस पर बहुत बुरा असर पड़ सकता है। आज आपको मेहनत से जी भी नहीं चुराना है, मेहनत करते जाइए, सफलता आपको उतनी मिलेगी जितना आपने सोचा भी नहीं था। तो प्लीज़ आप मेहनत ज़रूर कीजिएगा आज के दिन। अपने किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर असमंजस की स्थिति में किसी नज़दीकी व्यक्ति या कोई स्पेशलिस्ट या विशेषज्ञ के साथ सलाह मशवरा ज़रूर कीजिएगा। आपको बहुत ही बढ़िया सलाह मिल सकती है आज के दिन। इस समय ग्रह स्थितियां आपके जीवन में कुछ इंपॉर्टेंट बदलाव भी लेकर आ रही है, लेकिन समय का जो सदुपयोग है उसको करना आपकी कार्यक्षमता पर निर्भर करता है। तो समय को हाथ से मत गवाइएगा, जो भी आपके पास समय है उसका सदुपयोग कीजिएगा।
अपने व्यक्तिगत कार्यों में व्यस्तता के कारण अपने रिश्तेदारों और संबंधियों को नज़रअंदाज तो बिल्कुल भी मत करें। कभी कभी आपकी ईगो और गुस्सा जो है वो आपके बनते बनाए कामों में परेशानी पैदा कर सकता है। संतान की संगति और गतिविधियों पर भी नज़र डालनी होगी आज आपको। अपने रिलेशनशिप को मज़बूत बनाने की कोशिश करें, किसी से भी झगड़ा मत कीजिएगा थोड़ी सी बात पर। आज सितारे कहते हैं कि दिन की शुरुआत से ही आपको पॉजिटिविटी नज़र आएगी। सुबह जब उठेंगे तो काफ़ी आप चुस्ती फुर्ती में रहेंगे और हर काम को तेज़ी से करते नज़र आएँगे। कोर्ट कचहरी से रिलेटेड कामों में आज आपको सफलता मिल सकती है। नए प्रोजेक्ट की शुरुआत होने के कारण काम के प्रति उत्साह भी आपका बढ़ता ही नज़र आएगा, जिससे जो है हर काम को आप बहुत ही अच्छे ढंग से कर पाएँगे। और अगर आप काम में इनोवेटिव कुछ करते हैं तो वो भी बहुत ही प्लस पॉइंट होगा। और अगर आप जॉब करते हैं तो ये चीज़ लाएँगे तो बॉस आपसे खुश होकर आपको प्रमोशन भी दे सकता है। साथ ही में आज आप आध्यात्मिक आध्यात्मिक और धार्मिक कार्यों में काफ़ी अच्छा समय स्पेंड कर पाएँगे और आपको बहुत ही सुखद और सुकून मिल सकता है। घर में नज़दीकी संबंधियों के आ जाने से मनोरंजन और खुशनुमा माहौल भी बना रहेगा। अगर स्थान बदलाव के योग बना रहे हैं, बन रहे हैं तो उस पर गंभीरता से ज़रा विचार विमर्श करें। समय बहुत ही बढ़िया है। अपने ऊपर आलस को मत हावी होने दीजिएगा, बाकी ठीक रहेगा। और हाँ, अत्यधिक सोच विचार करने में वक्त ज़ाया मत करें। इसका जो नेगेटिव असर है वो काम पर तो पड़ेगा ही, आपके शरीर पर भी पड़ेगा, तो प्लीज़ ये सब मत कीजिएगा। साथ ही ये भी ध्यान रखिए कि अपनी प्लानिंग्स और गतिविधियों की जानकारी किसी को मत दीजिएगा। अपनी चीज़ें अपनी अपने तक ही सीमित रखिएगा। अगर किसी को पता चल गई तो आपके लिए ठीक नहीं होगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो आज व्यवसायिक गतिविधियों में अपना ध्यान दें, क्योंकि ये समय उपलब्धियों वाला है। प्लानिंग के साथ आप काम करेंगे तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। ऑफिस में उच्च अधिकारियों के साथ तालमेल बनाए रखने से आपको कोई अथॉरिटी वगैरह भी मिल सकती है। करियर से रिलेटेड आज नए नए अवसर मिल सकते हैं और वो भी बहुत ही आसानी से। आप इस अवसरों को मत गवाइएगा। कार्यक्षेत्र में किसी भी काम को आलस की वजह से कल पर मत डालें, बल्कि चुस्ती फुर्ती के साथ काम को करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। प्लीज़ आज आलस मत लाइएगा अपने काम में। अगर आपने ऐसा किया तो कोई डील जो है वो आपके हाथ से निकल भी सकती है। बल्कि समय पर ही पूर्ण करने का प्रयास करें, हर काम को कंप्लीट करें टाइम के अनुसार। अपने इंपॉर्टेंट पेपर फाइल्स को सुव्यवस्थित कर रखें, कंप्लीट करें, क्योंकि किसी प्रकार की कार्यवाही होने की आशंकाएँ भी बन रही है। आज आप पर कोई झूठा इल्ज़ाम भी लगा सकता है जहाँ पर आप काम करते हैं। याद रखिएगा, संभल कर रखिएगा। काम से रिलेटेड बातों में मनचाहा बदलाव देख पाना संभव हो सकता है आज के दिन।
आज कई लोगों को भाग दौड़ करनी पड़ सकती है, जो लोग काम करते हैं उनको सिटी से बाहर भी जाना पड़ सकता है। बाकी जो ये जो स्थितियाँ हैं वो लाभदायक ही बन रही हैं जॉब करने वालों के लिए। आज अगर कोई आपका पुराना मामला चल रहा था जिसका निपटारा नहीं हो पा रहा था, उसका फैसला भी हो जाएगा और आपके पक्ष में फैसला रहेगा, आप जीत सकते हैं। साथ ही में आज आपको बस मानसिक तनाव से दूरी बनाकर रखनी होगी, जितना हो सके आपको फ्रेश फील करना होगा किसी न किसी रूप में। तो अब आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं लव लाइफ की। तो लव लाइफ कहती है कि आज पारिवारिक वातावरण सुखद बना रहेगा। किसी प्रिय मित्र से मुलाकात पुरानी यादों को आज ताज़ा कर सकती है और मन बहुत ही प्रफुल्लित भी रहेगा आपका। पार्टनर का साथ मिलने की वजह से इम्पॉर्टेंट फैसले लिए जा सकते हैं जो आप दोनों के लिए बहुत बढ़िया रहेंगे। आज विवाह से रिलेटेड निर्णय जल्दी ही लिया जाएगा, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी लीजिए। विवाहित जीवन में मधुरता बनी रहेगी, आपस में काफ़ी प्यार रहेगा आप दोनों का और घर वालों में भी। हाँ, लेकिन छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नज़रअंदाज कीजिएगा। विपरीत लिंगी लोगों से मिलते समय मर्यादित दूरी बनाकर रखना बहुत ज़रूरी हो सकता है, वरना आपकी शामत आ सकती है। प्लीज़ अपनी लिमिट क्रॉस मत कीजिएगा, बाकी सब कुछ ठीक रहेगा। और हाँ, अगर आप किसी रिलेशन में हैं और अगर आप उसे सीरियस रिलेशन में रखना चाहते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और अगर आप यूँ ही एंटरटेन के लिए हैं तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिएगा, दूसरों के दिल को मत तोड़िएगा, याद रखिएगा। अब आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य कहता है कि आज सितारे कहते हैं कि आपकी व्यवस्थित दिनचर्या आपको स्वस्थ बना सकती है, ऊर्जावान कर सकती है। कुछ समय कुदरत के पास भी बैठे, जैसे कि आप धूप में बैठे, गार्डन में, झील के किनारे हैं, तो आप नेचुरल चीज़ों के पास अगर बैठेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसी के साथ ही आज सितारे कहते हैं कि कंधों से रिलेटेड कई लोगों की तकलीफ जो चल रही थी वो कम हो सकती है आज के दिन। इसके अलावा जो है सितारे आपके बारे में कह रहे हैं कि आज जितना हो सके आपको उतना ही काम करना चाहिए, वरना आपके बैक पेन भी हो सकती है। अपनी जो दिनचर्या है इसको ज़रा नॉर्मल बनाकर रखिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। साथ में आज अगर आप घर से बाहर निकलते हैं तो आपको जो है अपनी चीज़ों का ध्यान रखना होगा, कोई चीज़ जो है कहीं छूट ना जाए। इसी के साथ ही आज सितारे ये भी कहते हैं कि आज आपको जो है ऊर्जावान रहने के लिए हेल्दी डाइट का उपयोग करना चाहिए। और हाँ, साथ में आज में बॉइल्ड वेजिटेबल ज़रूर खाएं। तो चलिए अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके लिए कहता है कि आज आपको भगवान विष्णु की पूजा आराधना विधि विधान के अनुसार कर लेनी चाहिए। और अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, आप विष्णु चालीसा भी पढ़ सकते हैं।